प्रिय शिक्षार्थियों, आज पुनः मैं प्रोफेसर Vinod Kumar Gupta आप सभी का इस ऑनलाइन कक्षा में स्वागत करता हूँ। मैं उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज में आचार्य संस्कृत के पद पर कार्यरत हूँ। पिछले व्याख्यान में हम लोगों ने प्रकृति भाव के संबंध में चर्चा की थी। आज सोदाहरण प्रकृति भाव संधि के विषय में चर्चा करेंगे। सूत्र है दूरात धूते च, दूरात हूते च। फेय धातु से एकता प्रत्यय करने पर हूत बनता है। पुकारने पर, बुलाने पर, कहाँ से? दूरात, दूर से। दूर क्या है? जहाँ से पुकारने पर स्पष्ट रूप से ना सुना जाए वह दूर कहा जाता है। वृत्ति में लिखते हैं दूरात संबोधने, दूर से बुलाने पर। जो संबोध्यमान है साधारण प्रयत्न से अगर न सुन सके तो विशेष प्रयत्न के माध्यम से अगर सुनाया जाए, विशेष प्रयत्न से सुन सके तो वह दूर कहा जाता है। उस दूर देश से किसी को कुछ बताने के लिए बुलाने के लिए जो वाक्य प्रयुक्त हुआ करता है उसकी टी को विकल्प से प्लुत संज्ञा हो जाती है। प्लुत संज्ञा का प्रयोजन क्या है, उसके लिए अगला सूत्र देते हैं प्लुत प्रगृह्या अचिनित्यम। प्लुत संज्ञा करने का प्रयोजन है प्रकृति भाव हो जाना। सूत्र है प्लुत प्रगृह्या अचिनित्यम। एतेपि प्रकृत्याः स्युः। प्लुत और प्रगृह्य से परे, प्लुत और प्रगृह्य से परे अच होने पर प्रकृति भाव हो जाता है, प्रकृति से होते हैं, अर्थात संधिजन्य कार्य नहीं हुआ करता। प्लुत प्रगृह्या चिनित्यम इस सूत्र में हम प्रकृत्यांतः पादम इस सूत्र से प्रकृत्या का अनुवर्तन कर लेते हैं। प्लुताश्च प्रगृह्याश्च प्लुत प्रगृह्याः। प्लुत और प्रगृह्य संज्ञक से परे अच होने पर नित्य रूप से प्रकृत से होते हैं, अर्थात प्रकृति भाव हो जाता है, किसी प्रकार का संधिजन्य कार्य नहीं हुआ करता। प्रयोग है आगच्छ कृष्ण अत्र गौश्चरति। हे कृष्ण आओ, अत्र गौश्चरति, यहाँ गायें चरती है, यहाँ गाय चरती है। आगच्छ कृष्ण, कृष्ण आओ, यह वाक्य पूरा हो जाता है।
कृष्ण यहाँ पर संबोध्यमान कौन है? कृष्ण है। कृष्ण को बुलाया जा रहा है, कृष्ण को जनाया जा रहा है। क्या जनाया जा रहा है? कि गाय यहाँ पर चरती है। भाई बहुत ढेर सारे सारी गायें चर रही हैं, उनमें से कोई एक गाय किसी दूसरी तरफ, उनमें से किसी कोई एक गाय दिखाई नहीं दे रही है, तो उसको ढूंढने के लिए कृष्ण इधर उधर जा रहे हैं। तभी एक ग्वाले ने उस गाय को देखा और कृष्ण को बुलाया कि आगच्छ कृष्ण, हे कृष्ण आओ, अत्र गौश्चरति, गाय यहाँ चरती है। तो आगच्छ कृष्ण, कृष्ण आओ, यह वाक्य पूरा हो गया है। अब इसके बाद फिर संधि, जब आगे वाक्य है ही नहीं, आगे ना स्वर है, तो संधि किसकी होगी, किसमें होगी? तो इसका मतलब यह है कि यह जो दूराद्धूते च, यह सूत्र अनावश्यक है। इस यह सूत्र अनावश्यक न हो, इस सूत्र के वैयर्थ्य का प्रसंग न उत्पन्न हो, इसके लिए एक वाक्य और प्रयुक्त करना चाहिए और वह उस वाक्य का प्रारंभ अच से होना चाहिए। तो आगच्छ कृष्ण अत्र गौश्चरति, तो यहाँ पर संबोध्यमान कृष्ण का जो णकारोत्तरवर्ती आकार है उसकी आचोन्त्यादि टी से टी संज्ञा हो जाती है और टी को प्लुत प्रगृह्या अचिनित्यम णकारोत्तरवर्ती अच आकार की दूराद्धूते च इस सूत्र से विकल्प से प्लुत संज्ञा हो जाया करती है।
क्योंकि णकार उत्तरवर्ती अकार की अचोन्त्यादि टी से टी संज्ञा भी है, तो जो वाक्य की टी है उसको विकल्प से प्लुत संज्ञा हो जाया करती है। और प्लुत संज्ञा हो जाने के पश्चात प्लुत प्रगृह्या अचिनित्यम इस सूत्र से प्रकृति भाव होकर आगच्छ कृष्ण अत्र गौश्चरति यह प्रयोग बना। अब चूंकि यहाँ पर विकल्प से प्लुत संज्ञा हुई है, अगर हम प्लुत संज्ञा न करें तब क्या होगा? तब णकार उत्तरवर्ती अकार से परे णकार उत्तरवर्ती अकार अक प्रत्याहार का वर्ण है और उससे परे सवर्ण अच विद्यमान है, जिस कारण से पूर्व और पर दोनों के स्थान में अकह सवर्णे दीर्घ से दीर्घ होकर कृष्णात्र बन जाएगा। आगच्छ कृष्णात्र गौश्चरति, यह प्रयोग बने। इसी तरह से आगच्छ हरे अत्र क्रीडेम इत्यादि प्रयोग भी सिद्ध होते हैं। प्रगृह संज्ञा का फल भी प्रकृति भाव हो जाना है। अब पुनः दूसरा सूत्र प्रगृह संज्ञा करने का देते हैं। ईदुदेद्विवचनम प्रगृह्यम। ईच ऊच्च एच्च ईदुदेत, द्वंद्व समास है, समाहार द्वंद्व समास। ये सूत्र कहता है कि ईदंत, उदंत और एदंत द्विवचनम द्विवचन प्रगृह्यम, प्रगृह संज्ञक हुआ करते हैं। ऐसे द्विवचन के रूप जो ईदंत हो, उदंत हो और एदंत हो, प्रगृह संज्ञक होते हैं। प्रयोग देते हैं हरि एतौ, विष्णु इमौ, गंगे अमु।
हरि एतौ, हरि द्विवचन का रूप है। हरि ही हरि से द्विवचन का औ प्रत्यय लगता है और प्रथमयोः पूर्व सवर्ण से सवर्ण दीर्घ होकर के हरि बनता है। ये कैसे बनता है, इसकी बहुत लंबी प्रक्रिया है। इसे हम जब स्नातकोत्तर स्तरीय कक्षाओं में षड्लिंग प्रकरण प्रारंभ करेंगे उस समय इसकी चर्चा करेंगे। अभी केवल इतना कि यह द्विवचन का रूप है। हरि एतौ, यहाँ पर रकार उत्तरवर्ती ईकार इक है और उससे परे एतौ का एकार क्या है? अच है। कौन सी संधि हो रही है? इको यणचि। इको यणचि से यण संधि प्राप्त होती है, किंतु ये जो रकार उत्तरवर्ती ईकार है यह द्विवचन का रूप है, जिस कारण से ईदंत हुआ और ईदंत होने के कारण ईदुदेद्विवचनम प्रगृह्यम इस सूत्र से प्रगृह्य संज्ञा हो जाती है और प्रगृह्य संज्ञा का फल है प्रकृति भाव हो जाना। तो प्लुत प्रगृह्या अचिनित्यम इस सूत्र से प्रकृति भाव हो गया। इको यणचि से यण न हो करके प्लुत प्रगृह्या अचिनित्यम इस सूत्र से प्रकृति भाव हो करके प्रयोग हरि एतौ ज्यों का त्यों रहा। इसी प्रकार विष्णु इमौ, यहाँ भी आद गुण से गुण प्राप्त होता है, किंतु द्विवचन का रूप होने के कारण उदंत है और ईदुदे द्विवचनम प्रगृह्यम से प्रगृह संज्ञा होने के पश्चात प्लुत प्रगृह्या अचिनित्यम से संधिजन्य कोई भी कार्य नहीं होता, ज्यों का त्यों रहा प्रकृति भाव हो करके प्रयोग बनता है। विष्णु इमौ। गंगे अमु। गंगे अमु, यहाँ पर ये गकार उत्तरवर्ती एकार एच प्रत्याहार का वर्ण है और उससे परे अच विद्यमान है। इस कारण से एचो एवायावह से ए के स्थान में अय आदेश प्राप्त होता है। किंतु द्विवचन का रूप और ऐसा द्विवचन का रूप जो एदंत है, एदंत द्विवचन का रूप होने के कारण एचो एवायावह से प्राप्त अय आदि आदेश न होकर ईदुदे द्विवचनम प्रगृह्यम से प्रगृह संज्ञा और तत्पश्चात प्लुत प्रगृह्या अचिनित्यम, इससे प्रकृति भाव होकर के गंगे मुँह यह प्रयोग बना। इसके पश्चात प्रगृह संज्ञा करने का अगला सूत्र है अदसोमात। अदसोमात वृत्ति में लिखते हैं अस्मात् परावीदूतौ प्रगृह्यौ स्तः। आदस शब्द के मकार से परे ईत और ऊत प्रगृह संज्ञक होते हैं। आशय यह है कि आदस शब्द का वह रूप जिसमें मकार से परे ईत ईकार आता है और ऊकार आता है, वे प्रगृह संज्ञक होते हैं। प्रयोग है अमी ईशाह राम कृष्णावमु आसाते। अमी ईशाह आदर्श शब्द पुल्लिंग में बनता है असौ अमु अमी, और स्त्रीलिंग में असौ अमु अमूह, और नपुंसक लिंग में आदाह अमु अमूनि यह रूप बनते हैं। अमी ईशाह, सबसे पहले यहाँ पर कौन सी संधि प्राप्त हो रही है? मकारोत्तरवर्ती ईकार अक प्रत्याहार का वर्ण है और उससे परे सवर्ण अच विद्यमान है, इसलिए अकः सवर्णे दीर्घ से दीर्घ प्राप्त होता है। किंतु ये जो अमी का इकार है, अमी अदस शब्द का रूप है और ईदंत है। कैसा ईदंत है? मकार से परे है। मकार से परे दीर्घ ईकार है, इसलिए आदसो मात इस सूत्र से प्रगृह संज्ञा हो गई और प्रगृह संज्ञा का फल है प्लुत प्रगृह्या अचिनित्यम, इस सूत्र से प्रकृति भाव हो जाना। यहाँ भी प्रगृह से परे अच होने के कारण प्रकृति भाव होकर के अमी ईशा प्रयोग रहा। इसी तरह से राम कृष्णावमु आसाते, राम कृष्णौ अमु एचो एवायावह से अव आदेश होकर के राम कृष्णावमु बनता है।
यहाँ पर इको यणचि से यण प्राप्त होता है, किंतु इको यणचि से यण प्राप्त होता किंतु अमु अदस शब्द का रूप है और मकार से परे दीर्घ उकार है, इसलिए अदसो मात इस सूत्र से इसकी प्रगृह संज्ञा हो गई और प्लुत प्रगृह्याचि नित्यम से प्रकृति भाव होकर के ज्यों का त्यों प्रयोग रहा। प्रगृह संज्ञा का एक और सूत्र देते हैं, चादयो असत्वे। वृत्ति में लिखते हैं आद्रव्यार्थश्चादयः निपाताः स्युः। चादियों की निपात संज्ञा हुआ करती है। कैसे चादियों की? आद्रव्यार्थ वाचक। जिन चादियों की द्रव्य संज्ञा न हो, जिन चादियों का द्रव्य अर्थ न हो, उनकी निपात संज्ञा हुआ करती है। च आदि के अंतर्गत जो ये चादिगण है, इसके अंतर्गत जिनकी, जिनका अर्थ द्रव्य होगा, उनकी निपात संज्ञा नहीं होगी। जिनका अर्थ द्रव्य नहीं होगा, जो द्रव्य अर्थ के वाचक नहीं होंगे, उन्हीं चादियों की निपात संज्ञा हुआ करती है। जैसे लोधम नयन्ति पशुमन्यमानाः में पशु, अगर पशु का अर्थ है यहाँ पर ठीक प्रकार से, सम्यक रूप से, और यदि पशु का अर्थ जानवर होगा तो द्रव्यार्थवाचक होने से, द्रव्यार्थवाची होने से निपात संज्ञक नहीं होगा।
और निपात संज्ञा होने से उनकी अव्यय संज्ञा हो जाया करती है, जिस कारण से विभक्ति का लोप हो जाता है। ये आगे अव्यय के प्रकरण में इसकी चर्चा की जाएगी। अगला सूत्र है प्रादयः। एतेपि तथा, एतेपि तथा अर्थात आद्रव्यार्थ वाचक, आद्रव्यार्थवाची प्रादियों की निपात संज्ञा हुआ करती है। एक सूत्र आपने पढ़ा था पहले, उपसर्गाह क्रिया योगे। क्रिया के योग में होने पर प्रादियों की उपसर्ग संज्ञा हुआ करती है। अगर क्रिया के योग में नहीं है प्रा आदि तो उनकी निपात संज्ञा होती है। उपसर्गाह क्रिया योगे से प्रादियों की उपसर्ग संज्ञा और निपात संज्ञा दोनों हुआ करती है। लेकिन अगर द्रव्य के वाचक नहीं हो तो फिर प्रादियों की उप, निपात संज्ञा उपसर्गाह क्रिया योगे से नहीं होगी। तो आद्रव्यार्थवाचक प्रादियों की निपात संज्ञा किस सूत्र से होगी? प्रादयः सूत्र से। उपसर्गाह क्रिया योगे से प्रादियों की उपसर्ग संज्ञा और निपात संज्ञा दोनों संज्ञाएं हो रही थी, किंतु जहां पर द्रव्य के अर्थ के वाचक प्रादि नहीं हुआ करते थे, नहीं हुआ करते हैं, वहां पर प्रादियों की निपात संज्ञा प्रादयः सूत्र से हुआ करती है। निपात संज्ञा का फल है प्रगृह संज्ञा होना और प्रगृह संज्ञा का फल है प्रकृति भाव होना। इसकी चर्चा विस्तार से हम उदाहरण के साथ अगले व्याख्यान में करेंगे। धन्यवाद।